नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 21 सितंबर से खेलो झारखंड प्रतियोगिता का आगाज, सैंतालीस हजार पाँच सौ खिलाड़ी लेंगे हिस्सा। झारखंड में खेल प्रतिभाओं को मंच देने के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग एवं राज्य शिक्षा परियोजना हर साल खेलो झारखंड प्रतियोगिता का आयोजन कराता है। इस वर्ष इसका आयोजन 21 सितंबर से 31 अक्टूबर के बीच होगा। बता दें, प्रतियोगिता में सैंतालीस हजार पाँच सौ खिलाड़ी भाग लेंगे। हालांकि उससे पहले 20 जून 2024 को विद्यालय स्तर पर इसकी शुरुआती हो जाएगी। इसमें बेहतर प्रदर्शन करने वालों को पहले प्रखंड, इसके बाद जिला व राज्य स्तर पर अपना प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा। इसमें 11 से 19 साल तक के बच्चे हिस्सा ले सकते हैं। हर आयु वर्ग के विद्यार्थियों की प्रतिस्पर्धा अलग-अलग होगी। हालांकि इस बार होने वाली प्रतियोगिता की खास बात यह है कि 11 साल तक के बच्चों के लिए भी स्केटिंग प्रतियोगिता का आयोजन होगा। बता दें कि इस प्रतियोगिता में सभी सरकारी स्कूलों के बच्चे भाग ले सकते हैं। खेलो झारखंड प्रतियोगिता के तहत अंडर 14, 17, 19 आयु वर्ग तक के खिलाड़ियों के लिए athletic, archery, football, kabaddi, kho kho, volleyball, hockey, योगासन, chess, karate, taekwondo, judo, badminton, boxing, cycling, mallakhamb, gymnastic, handball, swimming और बास्केटबॉल, शूटिंग सभी आयोजन होगा। चक्रवाती तूफान रेमल से झारखंड में बदला मौसम, अलर्ट जारी। चक्रवाती तूफान रेमल का असर कोल्हान प्रमंडल में भी देखा जा रहा है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार गंभीर चक्रवाती तूफान रेमल के कारण रविवार और सोमवार को झारखंड आंशिक रूप से प्रभावित होगा। राज्य का पूर्वी भाग व निकटवर्ती भाग विशेषकर कोल्हान, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, संथाल प्रमंडल क्षेत्र में गर्जन, तेज हवा के साथ वर्षा होने की संभावना है। वहीं इस दौरान हवा की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। इसे देखते हुए मौसम विभाग की ओर से ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। इसके साथ ही राज्य के शेष भाग में भी हल्की वर्षा होने की संभावना जताई है। रांची व उसके आसपास के जिलों में भी येलो अलर्ट जारी किया गया है। झारखंड में पैंसठ प्रतिशत वोटिंग, जमशेदपुर में सर्वाधिक सड़सठ प्रतिशत मतदान। झारखंड के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि पिछले छठे चरण में राज्य में पैंसठ पॉइंट चार जीरो फीसदी मतदान हुआ है। जमशेदपुर में सर्वाधिक सड़सठ पॉइंट छः आठ प्रतिशत, रांची में पैंसठ पॉइंट तीन छः प्रतिशत, जबकि गिरिडीह में सड़सठ पॉइंट दो तीन प्रतिशत एवं धनबाद में बासठ पॉइंट जीरो छः फीसदी वोटिंग हुई है। मतगणना के दिन पोस्टल बैलेट की गिनती के बाद इस आंकड़े में थोड़ी बढ़ोतरी होगी। उन्होंने कहा है कि सभी ईवीएम स्क्रूटनी के बाद स्ट्रांग रूम में सील की जा चुकी है। स्ट्रांग रूम त्रिस्तरीय सुरक्षा में सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में है। उन्होंने कहा है कि छठे चरण का मतदान शांतिपूर्ण रहा। वे रविवार को धुर्वा के निर्वाचन सदन में प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे।
चंपाई सोरेन ने पीएम मोदी पर साधा निशाना, कहा इस बार सत्ता से जाना तय। दुमका लोकसभा क्षेत्र के जामताड़ा अंतर्गत नारायणपुर प्रखंड के मालवा में रविवार को मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी नलील सोरेन के पक्ष में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। सीएम चंपाई सोरेन ने कहा है कि हमें पाँच वर्षों के बाद नेतृत्व बदलने का मौका मिलता है, वह समय इस बार एक जून को है। इस बार केंद्र की तानाशाही सरकार को उखाड़ फेंकना है। वर्ष 2014 में केंद्र में मोदी सरकार जनता से झूठ बोलकर सत्ता में आई। दस वर्षों के कार्यकाल में कभी भी महँगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर बात नहीं की। बीजेपी व उनके सहयोगियों ने केवल पूंजीपतियों का विकास किया है, वहीं देश का विकास गर्त में चल रहा है। पीएम मोदी और उनके नेता केवल जुमलेबाजी करना जानते हैं। पीएम मोदी से बड़ा झूठा पूरे विश्व में कहीं नहीं है। पीएम मोदी मसीहा थोड़ी न है, वे चाय बेचने वाले हैं, अब देश बेच रहे हैं। देश में इंडिया गठबंधन की सरकार बनते ही 10 किलो अनाज दिया जाएगा। बीजेपी मुट्ठी भर पूंजीपतियों के लिए काम कर रही है। वर्तमान की जो स्थिति है उसमें बाबा साहब द्वारा बनाया गया संविधान और लोकतंत्र दोनों खतरे में है। हेमंत ने जेल जाना पसंद किया लेकिन सिर झुकाना नहीं। कल्पना सोरेन शरीर को जेल के अंदर में बंद कर सकते हैं लेकिन उस सोच को बंद नहीं कर सकते जिन्होंने पूरे झारखंड को एक करने का काम किया है। उक्त बातें झामुमो के स्टार प्रचारक कल्पना सोरेन ने झीकरहट्टी स्थित केकेडीएम उच्च विद्यालय मैदान में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कही है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी जुमलेबाज है। बीजेपी वालों ने षड्यंत्र करके चुनाव से ठीक पहले हेमंत को जेल भेजने का काम किया है। कल्पना सोरेन ने कहा है कि हेमंत सोरेन ने जब केंद्र सरकार से एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए मांगा तो बीजेपी सरकार के हाथ पांव फूलने लगे। यदि केंद्र सरकार से यह राशि प्राप्त हो जाती तो झारखंड का और विकास होता, स्कूल खुलते, अस्पताल बनते, यहाँ की जनता में खुशहाली आती। लेकिन बीजेपी की सरकार ने ऐसा नहीं चाहा। यह पैसा केंद्र सरकार ने अपने भाजपा शासित राज्यों में लगा दिया है। सरना धर्म का मूल उद्देश्य मानव कल्याण, धर्मगुरु मधु बारला। तोरपा के खजूरदाग मनमनी गांव में रविवार को सरना धर्म सोतो समिति का ग्यारहवां शाखा स्थापना दिवस सह सरना धर्म प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के प्रारंभ में केंदुआ मुंडा, जयपाल मुंडा एवं टेप कच्छप की अगुवाई में अनुयायियों के साथ सरना स्थल में भगवान सिकबोगा की पूजा कर सुख शांति और खुशहाली की कामना की गई। इस अवसर पर धर्मगुरु मधु बारला मुंडा ने कहा है कि सिकबोगा की स्तुति से हमारी आत्मा में भक्ति व श्रद्धा बढ़ती है, साथ ही समाज में प्रेम व भाईचारा की भावना पनपती है। इससे लोभ, लालच व अहंकार जैसी बुराइयां दूर होती है और जीवन में सुख, शांति और खुशहाली आती है। धनबाद में सड़क हादसा, तीन की मौत, सात घायल। धनबाद जिले के बरड़वा थाना क्षेत्र के जीटी रोड कल्याणपुर के समीप रविवार को ट्रेलर ने मारुति वैन में जोरदार टक्कर मार दी है। इससे घटना में मारुति वैन के चालक शमशाद अंसारी समेत तीन लोगों की मौत हो गई है।
इसके साथ ही वैन में सवार अन्य सात लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना की सूचना पर बरड़वा थाना प्रभारी सुनील कुमार रविवार को सदल बल मौके पर पहुँचे और स्थानीय लोगों की मदद से सभी घायलों को एंबुलेंस से इलाज के लिए अस्पताल भिजवाया। मृतकों में लोदना तिलाई बनी बस्ती के महेश्वर महतो, राजेंद्र महतो एवं मारुति ड्राइवर बरारी निवासी शमशाद अंसारी शामिल है। चाईबासा में तीन करोड़ के डोडा के साथ दो गिरफ्तार। चाईबासा पुलिस ने अवैध मादक पदार्थों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। दो लोगों को दो हज़ार छियानवे किलो डोडा के साथ गिरफ्तार किया है, जिनकी कीमत करीब तीन करोड़ चौदह लाख रुपए बताई जा रही है। घटना शनिवार रात पश्चिमी सिंहभूम के टेबो थाना क्षेत्र की है। दरअसल पश्चिमी सिंहभूम पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली थी कि एक ट्रक डोडा अफीम लेकर टेबो थाना क्षेत्र से गुजरने वाला है। इसके बाद एसपी के निर्देश पर एक छापेमारी दल का गठन किया गया। इसका नेतृत्व चक्रधरपुर के अनुमंडल पुलिस अधिकारी सह सहायक पुलिस अधीक्षक कर रहे थे। पुलिस की टीम टेबो थाना क्षेत्र से गुजरने वाले हर आने वाली वाहनों की जांच कर रही थी। चक्रवात रेमल से तेज हवा का अलर्ट, भारी वर्षा की चेतावनी। बंगाल की खाड़ी में बना गहरा दबाव रेमल चक्रवात में तब्दील हो चुका है। इसका असर पश्चिम बंगाल और उसके पड़ोसी राज्यों पर भी पड़ेगा। Jharkhand में भी रेमल का असर देखने को मिलेगा। हालाँकि मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि पूरे Jharkhand में इसका असर नहीं रहेगा। रेमल का असर Jharkhand के उन इलाकों में दिखेगा जो पश्चिम बंगाल से सटे हैं। सुल्तान परगना और कोल्हान में इसका असर सबसे ज़्यादा देखा जाएगा। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र के वैज्ञानिकों का कहना है कि पलामू प्रमंडल को छोड़कर Jharkhand के अन्य हिस्सों में रेमल चक्रवात का असर देखा जाएगा। इसके बाद सोमवार और मंगलवार यानी 27 और 28 मई को गढ़वा, पलामू, चतरा को छोड़कर अन्य जिलों में कहीं-कहीं 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं भी चल सकती है। वहीं बता दें कि चक्रवात में तब्दील हो चुके रेमल के रविवार की आधी रात को 110 से 120 किलोमीटर प्रति घंटा से 135 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पश्चिम बंगाल के सागर द्वीप तथा बांग्लादेश के खेपुपारा के बीच समुद्री तट से टकराने की आशंका है। राजमहल लोकसभा में लोबिन की लहर। राजमहल लोकसभा से निर्दलीय प्रत्याशी लोबिन हेम्ब्रम ने रविवार को अपने समर्थकों के साथ बाइक रैली निकाली। इस क्रम में रैली सदर प्रखंड के विभिन्न गांवों का दौरा कर लोगों से समर्थन मांगा। बाइक रैली शहर के बड़ी अलीगंज से दोपहर के करीब 12 बजे निकली, जो शहर का भ्रमण करते हुए सदर प्रखंड के कालीदासपुर, सीता पहाड़ी होते हुए पंचायत पहुंचे। साथ ही लोगों ने अपने समर्थन में वोट की अपील की है। इस अवसर पर निर्दलीय प्रत्याशी श्री हेम्ब्रम ने कहा है कि पूरे लोकसभा क्षेत्र में भरपूर जन समर्थन और प्यार मिल रहा है। उन्होंने कहा है कि राजमहल लोकसभा क्षेत्र में न तो भाजपा और न ही झामुमो की लहर। उन्होंने कहा है कि जनता ने ही चुनाव लड़ने के लिए प्रोत्साहित किया था।
कोडरमा रेलवे स्टेशन पर कोच अटेंडेंट की गुंडागर्दी, पाँच गिरफ्तार। कोडरमा रेलवे स्टेशन पर खड़ी सिपरा एक्सप्रेस में कोच अटेंडेंट की गुंडागर्दी देखने को मिली है। दरअसल शनिवार रात को प्लेटफॉर्म क्रमांक संख्या छः और सात में दो यात्रियों से कोच अटेंडेंट ने जमकर मारपीट की है। हालाँकि मामला सामने आने के बाद जीआरपी ने त्वरित कार्रवाई करते हुए घटना में शामिल पाँच अटेंडेंट को गिरफ्तार कर लिया है। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। बता दें, इंदौर से हावड़ा जाने वाली ट्रेन से दो यात्री सुमन कुमार और पंकज कुमार सफर कर रहे थे। जानकारी के मुताबिक वे दोनों गया से हावड़ा जा रहे थे, लेकिन दोनों के पास कंफर्म टिकट नहीं था। इसी दौरान दोनों ने टीटी से सीट दिलाने का आग्रह किया। इस पर इन्होंने सीट न होने की बात कही। तभी टीटी के पास खड़े अटेंडेंट ने उनकी बात सुन ली। अटेंडेंट ने उनसे कहा है कि कोच संख्या बी वन और बी टू में सीट खाली है, आप लोग वहां जाइए, हम लोग टीटी से बात कर सीट उपलब्ध करा देंगे। पीएम मोदी 28 मई को चौथी बार आएंगे दुमका। संताल परगना के दुमका एयरपोर्ट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 मई मंगलवार को भारतीय जनता पार्टी की विजय संकल्प सभा को संबोधित करेंगे। कार्यक्रम तय होने के साथ ही दुमका एयरपोर्ट पर तैयारी शुरू हो गई है। पीएम के कार्यक्रम के मद्देनजर एसपीजी के अधिकारियों ने स्थानीय पदाधिकारियों के साथ सुरक्षा व्यवस्था पर बैठक की है। बैठक के बाद एयरपोर्ट पर बन रहे पंडाल में आम लोगों के प्रवेश, वीआईपी प्रवेश द्वारा सहित अन्य चीजों को लेकर जरूरी दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। भीषण गर्मी में प्रधानमंत्री आवास योजना के फ्लैटों में पेयजल संकट। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत शहर के कोलघट्टी में बनाए गए दो सौ अट्ठासी फ्लैटों में रहने वालों के बीच पेयजल संकट को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। इस प्रचंड गर्मी में लोगों के लिए बिना पानी के रहना काफ़ी कठिन हो गया है। इसे लेकर फ्लैट में रहने वाले लोगों ने अजय साव की अध्यक्षता में रविवार को बैठक आयोजित कर जल संकट को दूर करने पर विचार किया है। मौके पर अध्यक्ष अजय साव ने कहा है कि पेयजल संकट काफ़ी गहरा है। वर्तमान में परिसर में मात्र एक बोरिंग ही काम कर रहा है। इस कारण पानी लेने को लेकर लोगों के बीच आपाधापी मची रहती है। यही कारण लोगों के बीच आपस में झगड़ा भी होता है। पानी की सही ढंग से उपलब्धता नहीं होने के कारण लोगों के लिए इस फ्लैट में रह पाना मुश्किल साबित हो रहा है। बुजुर्ग महिला की मौत के बाद बेटा पोता घर छोड़ा, बेटी दामाद ने किया अंतिम संस्कार। कोडरमा रेलवे स्टेशन के निकट बुजुर्ग महिला की मौत के बाद बेटे व पोतों द्वारा घर से चले जाने का मामला सामने आया है। घर में शव एक दिन पड़ा रहा, बाद में बेटी दामाद ने अंतिम संस्कार किया है। बता दें, कोडरमा रेलवे स्टेशन के निकट निराला होटल व उसके ऊपर रिहाइश हैं। यहाँ नब्बे वर्षीय गायत्री देवी के बड़े पुत्र स्वर्गीय कृष्णा साहा के पुत्रों सागर साहा व राहुल साहा का अपने छोटे चाचा पंकज साहा के साथ प्रॉपर्टी को लेकर विवाद चल रहा है। इसी कारण उनके आपसी रिश्ते काफ़ी खराब हो गए हैं। यहाँ रह रही गायत्री देवी का 24 मई को निधन हुआ तो शव को घर में छोड़कर दोनों पोते और छोटा बेटा परिवार सहित निकल गए।
इस कारण एक दिन तक शव घर में ही रहा, जहां मां की मौत की जानकारी बेटी प्रीति साहा और दामाद राहुल गुप्ता को मिली तो वे जल्द झुमरी तिलैया पहुंचे। उन्होंने पड़ोसियों की मदद से शव को शमशान घाट ले गए और शव को मुखाग्नि देने का फर्ज भी निभाया है। शिबू सोरेन के घर परिवार में छिड़ी जंग, सीता सोरेन बहू नंबर वन। सीता सोरेन ने सभा को संबोधित करते हुए अपने ही देवर देवरानी पर जमकर निशाना साधा है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि Jharkhand में जेल भरो आंदोलन चल रहा है। यहाँ की दो नंबरी भ्रष्टाचारी होटवार जेल से सत्ता चला रहे हैं। अब अपनी पत्नी कल्पना सोरेन को चुनाव में उतार कर सीएम की कुर्सी हथियाना चाहते हैं। उन्होंने यह भी कहा है कि यह दो नंबरी सरकार और दो नंबरी बहू नहीं चलेगी। मैं हूँ दिसोम गुरु शिबू सोरेन के बड़े बेटे दुर्गा सोरेन की पत्नी और उनकी असली वारिस बहू नंबर वन। अब तक प्रदेश की जनता इन दो नंबरी बेटों, दो नंबरी काम करने वालों और दो नंबरी बहू को देख रही है। अब बहू नंबर वन की बारी है। गिरिडीह के उसरी फॉल में नहाने गए दो लड़के डूबे। उसरी जलप्रपात ने रविवार को दो नवयुवकों की जान ले ली है। दोनों युवक देवघर से उसरी जलप्रपात में नहाने आए थे। इस दौरान गहराई में चले जाने की वजह से पत्थर में फंसकर उनकी जान चली गई। साथ आए लड़कों ने जब शोर मचाना शुरू किया तो घटनास्थल पर मौजूद स्थानीय लोग की मदद के लिए दौड़े। करीब पौने घंटा की मकसद के बाद दोनों युवकों का शव जलप्रपात से बाहर निकाला गया है। हादसे की सूचना मिलने पर मुफस्सिल थानेदार श्याम किशोर महतो भी दल बल के साथ मौके पर पहुंचे हैं। Jharkhand का एक गांव लाल माटी, जहां सतहत्तर साल में नहीं आए कोई उम्मीदवार। गुमला जिले के रायडीह प्रखंड की ऊपर खटंगा पंचायत में लाल माटी गांव है, जो घनघोर जंगल व पहाड़ पर बसा हुआ है। यहाँ गांव दुर्गम इलाकों में से एक है। आज़ादी के पचहत्तर साल गुजर गए हैं, आज तक प्रशासन गांव नहीं पहुंचा है। अभी तक इस गांव को सिर्फ नक्सल इलाके के नाम से जाना जाता है। सरकार व प्रशासन ने कभी गांव की छवि बदलने का प्रयास भी नहीं किया, न ही गांव के विकास की कोई प्लानिंग बनी। चुनाव के दौरान भी कोई उम्मीदवार आज तक इस गांव में नहीं पहुंचा है। बता दें, आज भी गुमला जिले के लालमाटी गांव में रहने वाले तीस परिवारों की जिंदगी गांवों तक ही सिमटी हुई है। इसमें पंद्रह परिवार कोरवा जनजाति के हैं, जो विलुप्त के कगार पर हैं। गढ़वा के सेल क्वार्टर में अवैध कब्जा, 250 को नोटिस। गढ़वा जिले के भवनाथपुर के टाउनशिप स्थित सेल के क्वार्टर में रह रहे 250 लोगों को सेल ने क्वार्टर खाली करने का निर्देश दिया है। पंद्रह दिनों के अंदर खाली करने की चेतावनी दी है। भवनाथपुर सेल प्रबंधन ने सेल क्वार्टर में अवैध रूप से रह रहे लोगों को नोटिस जारी किया है। एक जून को अवैध अतिक्रमण खाली करने का निर्देश है। इसमें कई दुकान भी शामिल हैं। निर्देश नहीं मानने वालों को अतिक्रमण मुक्त करने का खर्च का भुगतान भी करना होगा। साथ ही बिजली बिल वसूलने की भी चेतावनी दी गई है। सेल के भूस्पंदा पदाधिकारी बुल्लू दिगल ने नोटिस जारी किया है, जिसके बाद हड़कंप मचा हुआ है।
विधानसभा अध्यक्ष के खिलाफ चुनाव आयोग पहुंचा भाजपा। भाजपा के एक प्रतिनिधिमंडल ने रविवार को चुनाव आयोग पहुंचकर विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। विधि प्रकोष्ठ के प्रदेश संयोजक सुधीर श्रीवास्तव के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल में शिव कुमार शर्मा, मनोज दुबे शामिल थे। सुधीर श्रीवास्तव ने बताया है कि विधानसभा अध्यक्ष जिस प्रकार अपने पद का दुरुपयोग कर रहे हैं वह गलत है। अपने भाषण में अध्यक्ष ने कहा है कि जेल का फाटक टूटेगा, हेमंत सोरेन छूटेगा। जेल का फाटक तब टूटेगा जब नलिन सोरेन जीतेगा। यह नारा नहीं है बल्कि न्यायपालिका पर हमला है। हेमंत सोरेन न्यायपालिका के आदेश पर जेल में हैं और जेल का फाटक तोड़ने की बात विधानसभा अध्यक्ष कर रहे हैं, जो खुद संवैधानिक पद पर हैं और उनका कोर्ट भी लगता है। ऐसा कर विधानसभा अध्यक्ष युवाओं को उकसाने का काम कर रहे हैं। चक्रवाती तूफान रेमल के चलते बिजली विभाग ने कसी कमर। राजधानी में चक्रवाती तूफान रेमल का असर 27 व 28 मई को पड़ सकता है। इसे लेकर बिजली विभाग ने कमर कस ली है। विभाग द्वारा टीम का भी गठन कर लिया गया है। विभाग के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने बताया कि चक्रवाती तूफान रेमल को लेकर पहले ही अलर्ट जारी कर दिया गया है। सभी अधिकारियों को इससे संबंधित जानकारी भी दे दी गई है। सभी अधिकारी को अपने अपने कार्यालय में रहने और अपने क्षेत्र की मॉनिटरिंग करने को कहा है। इसके साथ ही बिजली के तार पर पेड़ गिरने, शॉर्ट सर्किट, ट्रांसफर उड़ने, जम्फर उड़ने, सब स्टेशन और ग्रिड से परेशानी होने पर युद्ध स्तर पर बिजली का काम किया जाएगा। रांची के 145 स्कूल पीएम श्री स्कूल के लिए योग्य। रांची जिले के 145 स्कूल पीएम श्री प्रधानमंत्री school for rising India school के लिए योग्य पाए गए हैं। भारत सरकार की ओर से जिले के तीन सौ छियानवे स्कूलों को बेंच मार्क माना गया है। वहीं Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद रांची की ओर से आवेदनों की स्क्रूटनी की गई, जिसके बाद 145 स्कूलों को 70% से अधिक अंक दिए गए। इन्हें पीएम श्री स्कूल का दर्जा देने की अर्हता पूरा करने के योग्य माना गया। अब इन स्कूलों की सूची केंद्र सरकार के पोर्टल पर अपलोड की जाएगी, जिसके बाद केंद्र की ओर से पीएम श्री स्कूल का दर्जा देने की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। सीबीएसई कंपार्टमेंटल परीक्षा जुलाई में आवेदन शुरू। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दसवीं और बारहवीं परीक्षा परिणाम जारी करने और कॉपी पुनर्मूल्यांकन की तिथि जारी करने के बाद अब कंपार्टमेंटल सप्लीमेंट्री परीक्षा की तैयारी में जुट गया है। सीबीएसई की गाइडलाइन के अनुसार परीक्षा जुलाई में होगी। इस बार परीक्षा के पैटर्न में कुछ बदलाव भी किए गए हैं। इसके अनुसार इस बार तीन ग्रुप सप्लीमेंट्री परीक्षा के लिए योग्य हैं। जो विद्यार्थी दसवीं कक्षा में दो विषय में फेल हुए हैं और जो बारहवीं के एक विषय में फेल हैं, वे कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही वे छात्र जिन्हें छठे या सातवें विषय के साथ उत्तीर्ण घोषित किया गया था, जिन्होंने अपना परफॉर्मेंस बढ़ाने की मांग की थी, वे सभी कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। धन्यवाद।